हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी मुझे जानते हैं, मैं हूं ऋषभ प्रसाद, Aapki Manzil के सफर में आप सबका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि डीयू और जेएनयू ये अपने एग्जामिनेशन जो है CUCET के थ्रू ही करवा रहे हैं अंडर ग्रेजुएट के लिए। तो जो बच्चे इसको क्वालिफाई करेंगे वही इन कॉलेजों में एडमिशन पा सकते हैं। BHU को लेकर बहुत बड़ा कंफ्यूजन था कि वो अपने एग्जाम को खुद कंडक्ट करवाएंगे या CUCET के थ्रू ही करवाएंगे। तो उनके तरफ से भी ये खुलासा हो चुका है कि वो अपने एग्जामिनेशन को CUCET के थ्रू ही कंडक्ट कराएंगे और जो बच्चे इसको क्वालिफाई करते हैं वही बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में उनका चांस मिल सकता है। और ये जो CUCET है ये एक आ, कह सकते हैं कि एग्जामिनेशन कंडक्ट करने का तरीका है, बट करता कोई और है, करता जो है वो है एनटीए। एनटीए कंडक्ट करेगा CUCET को और CUCET में जो क्वालिफाई होंगे वही इन अच्छे कॉलेजों में, यानी कि सेंट्रल कुछ यूनिवर्सिटी है जो बहुत ही अच्छे हैं, उनमें उनका एडमिशन हो सकता है। तो इसमें डीयू, जेएनयू और BHU का नाम सबसे पहले आ रहा है। उसके बाद भी जो और भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो भी इसके थ्रू करवाएंगे या नहीं, ये उनके तरफ से जो खुलासा होता है मैं आप तक पहुंचा दूंगा। तो इस तरीके की इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे आपसे इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।